Hello and welcome to cook with Premlata. आप सबका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि आप देख रहे हैं, ये गर्मा गर्म पकौड़ी है, मैंने पालक की पकौड़ी बनाई है। तो देखिए मैं कैसे बनाती हूँ। तो उसके लिए देखिए मैंने बेसन लिया, बेसन अपने हिसाब से ले सकते हैं फैमिली के अकॉर्डिंग। तो मैंने आधा किलो बेसन लिया है। तो ये नाश्ता में बन रहा था, सुबह के नाश्ते में मैंने बनाया था। तो ये हेल्दी ऑप्शन हो गया। खाली बेसन का बनाते तो हेल्दी ऑप्शन नहीं कहलाता, लेकिन मैंने इसमें बहुत सारे बे <clears throat> इसमें पालक डाले हैं, तो बहुत ही अच्छा हेल्दी ऑप्शन हो गया। तो ये देखिए ये अदरक है, तो अदरक को आप क्रश करके भी डाल सकते हैं या अदरक लहसुन का इस पेस्ट भी बना सकते हैं। तो मैंने लहसुन को अच्छा महीन महीन काटा है और अदरक को अच्छी तरह से धो के उसको क्रश कर लिया है। इसका पेस्ट बना सकते हैं। और ढेर सारा प्याज डाला है। ये मिर्च है, <clears throat> इसका पेस्ट बनाया मैंने। आपको अगर पेस्ट पसंद नहीं है तो आप काट के भी डाल सकते हैं। तो मैंने अच्छा तीखा बनाया है, तो इसमें दो तीन चम्मच ही पेस्ट डाला है। ये अजवाइन है, इसको हाथ से क्रश करके डाल लीजिए। तो भर एक चम्मच भर के रखा है, डाला है मैंने, <clears throat> क्योंकि डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो और ये पालक है, तो मैंने अच्छी तरह से इसको धो के काट के डाला है। तो बहुत सारा पालक डाला, एक बैच देखिए डाला है, फिर दोबारा फिर डालती हूँ इतना ही। तो बहुत <clears throat> ढेर सारा मैंने डाला है इसमें, ये देखिए और डाल रही हूँ। तो आपको ये हेल्दी ऑप्शन हो जाता है। तो ये हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है पालक। और बच्चे अगर <clears throat> आना कानी करते हैं सब्ज़ी खाना में, तो इस तरह से बनाइए और बच्चों को भी खिलाइए, फैमिली को भी खिलाइए, सभी खाएंगे। टेस्ट के लिए भी अच्छा होता है, हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। और ये देखिए इसमें नमक डाला है, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाला। मैंने नमक थोड़ा ज़्यादा ही डाला क्योंकि बहुत सारे पालक भी है इसमें। और ये हल्दी है, कुछ मसाले भी मैं डालूँगी, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर भी डाल रही हूँ। आप चाहे तो इसमें काली मिर्च भी डाल सकते हैं, उसका भी ये ऑप्शन अच्छा है। और मैंने नहीं डाला क्योंकि तीखा के लिए मैंने मिर्च डाल दिया है, तो अगर मिर्च मैं नहीं डालती तो इसमें काली मिर्च भी मैं डाल सकती थी। तो इस तरह से अच्छे से मसाला उसमें डालने के बाद इसको मिक्स करना है और पानी अभी नहीं डालना है क्योंकि पालक में पानी बहुत है। तो <clears throat> अगर ज़रूरत पड़े तो मैं डालूँगी, वरना <clears throat> नहीं डालूँगी। तो थोड़ा-थोड़ा मुझे ज़रूरत पड़ा लास्ट में, क्योंकि पहले मैं अच्छी तरह से मिक्स करूँगी, इसके बाद ही मैं डालूँगी। तो इसमें बाद में मुझे पानी की ज़रूरत पड़ी थी। पहले मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया था क्योंकि पानी पालक में बहुत ज़्यादा ही था। और इसको जब मिक्स कर लिया तो देखिए मुझे जितना ज़रूरत पड़ा मैंने थोड़ा बाद में डाला। इसको अच्छी तरह से आपको फेंटना है, कम से कम पाँच से सात मिनट, क्योंकि जितना ज़्यादा आप फेंटेंगे उतना ज़्यादा फ्लफ़ी बनेगा। और एक तरफ़ मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया था और इसको पाँच सात मिनट तक मैंने बहुत अच्छी तरह से फेंटा था। देखिए फेंटने के बाद थोड़ा फ्लफ़ी हो गया है। अगर आप फेंटने के लिए तैयार नहीं हैं तो आप खाने का सोडा डाल सकते हैं, क्योंकि खाने का सोडा अगर जो फेंटता नहीं है उनके लिए बेस्ट ऑप्शन है। लेकिन अगर आप हाथ से इस तरह से फेंके फेंटेंगे तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और देखिए मैंने तेल अच्छी तरह से हीट कर लिया है। और जब अच्छी तरह से तेल हीट हो जाए तो आँच थोड़ा कम कर दीजिए डालने के टाइम, बेसन को डालने के टाइम, और <clears throat> धीरे धीरे करके इसी तरह से आप बनाइए। आप छोटा पकौड़ी, बड़ा पकौड़ी जैसा भी आकार आप देना चाहें, या फिर रफली जो बनता है, रफली जो ऐसे ही हाथ में थोड़ा सा बेसन लेके ऐसे छोड़ देंगे तो उसका भी आकार जो शेप में नहीं रहता वो भी पकौड़ी बहुत अच्छा लगता है। <clears throat> तो आपकी मर्ज़ी है आप कैसा शेप बनाना चाहते हैं, छोटा बड़ा आकार का। तो देखिए मैंने आँच एकदम कम कर दिया है और जब पूरा पकौड़ी मैं डाल दूँगी बेस, और उसके बाद ही मैं आँच उसका बढ़ाऊँगी, क्योंकि तेल अच्छी तरह से हीट होना चाहिए, तब जाके ये अंदर बाहर सब तरफ़ से सेक हो जाएगा, सेक आएगा। तो इसलिए <clears throat> आपको इस बात का ध्यान रखना है कि तेल अच्छी तरह से हीट होना चाहिए। और जब अच्छी तरह से मैं सारे पकौड़ी जो डाल दूँगी उसके बाद ही मैं इसका आँच तेज़ करूँगी और इसको बहुत अच्छी तरह से तलना है। अगर आप कढ़ी के लिए बना रहे हैं तो आप इसको हल्का सा गुलाबी लाल में करिए, अगर आप खाने के लिए कर रहे हैं तो थोड़ा अच्छा से लाल में करिए, क्योंकि खाने के लिए थोड़ा ज़्यादा लाल होता है तो अच्छा लगता है उसका टेस्ट। देखिए ये अच्छी तरह से सिका रहा है तो अलट पलट करके मैं थोड़ा देर और सेकूँगी और ये बन के तैयार हो जाएगा। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से बन के तैयार हो गया। और इसको आप किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। मैंने चिल्ली सॉस और टमाटर सॉस के साथ खाया है, तो आप जैसा भी खाना चाहें खा सकते हैं। Thanks for watching my video. Bye.